Realme 12 Pro Plus 5G smartphone versus Poco X6 Pro 5G smartphone। भाई दोनों ही स्मार्टफोन इंडिया की काफी बेहतरीन स्मार्टफोन है और दोनों ही स्मार्टफोन भाई बेहतरीन स्पेसिफिकेशन के साथ हमें देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों आज मैं इन दोनों स्मार्टफोन का कंपैरिजन आपको करके दिखाने वाला हूं। बताऊंगा अगर आपको इन दोनों स्मार्टफोन में से कोई एक स्मार्टफोन खरीदना हो तो वो कौन सा खरीदना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेहतरीन होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो काफी मजेदार होने वाली है और I think आपके माइंड में भी क्वेश्चन आया होगा क्योंकि दोनों स्मार्टफोन के काफी हद तक स्पेक्स भी मिलते जुलते हैं। तो भाई आपका कंफ्यूजन दूर करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोनों स्मार्टफोन की प्राइसिंग मैंने आपको बता ही दी। Poco X6 Pro smartphone है, ये अप्रोक्स आपको 25,000 के आसपास देखने को मिल जाता है। Pro Plus है ना, Realme Pro Plus है, वो बस इसके 2-3 हजार के ऊपर नीचे ही हमें देखने को मिल जाएगा। यानी आप मान सकते हो कुल मिलाकर 2 या 3 हजार का ही आपको ज्यादा से ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। इससे ज्यादा स्टार्टिंग वेरिएंट में कोई ज्यादा बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए अभी बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के लुक एंड डिजाइन की कि लुक एंड डिजाइन में कौन सा स्मार्टफोन में बेस्ट देखने को जाता है या कौन से स्मार्टफोन में क्या कुछ चीजें हमें देखने को जाती हैं। यहाँ पर Poco X6 Pro 5G smartphone की बात करूँ तो वीगन लेदर के साथ ये स्मार्टफोन आता है, ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को जाता है। स्मार्टफोन काफी अच्छा लुक एंड डिजाइन वाइज थोड़ा बॉक्सी डिजाइन देखने को जाता है। फ्रंट साइड में आता हूँ तो मिड पंच होल डिस्प्ले है, बेजल्स भाई काफी कम यहाँ पर हमें देखने को जाते हैं, थोड़ा बॉक्सी डिजाइन हमें देखने को मिल जाता है। 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। ओवरऑल स्मार्टफोन की डिस्प्ले एंड डिजाइन में कहना चाहूंगा काफी अच्छा देखने को जाता है। और दूसरी तरफ अगर मैं Realme 12 Pro Plus की बात को भाई ये स्मार्टफोन भी कम नहीं है, काफी तगड़े लुक एंड डिजाइन के साथ आता है। बैक में यहाँ पर भी वीगन लेदर देखने को जाता है, कैमरा मॉड्यूल भाई काफी तगड़ा है। इस स्मार्टफोन का डिजाइन मुझे थोड़ा ज्यादा प्रीमियम फील होता है और प्रीमियम लगता भी है। अगर आपने देखा साइड बाय साइड तो आपको अंदाजा लग गया होगा यहाँ पर कितना प्रीमियम डिजाइन देने की कोशिश की है Realme ने। फ्रंट साइड में आता हूँ तो यहाँ पर मिड पंच होल डिस्प्ले है, कर्व्ड एजेस देखने को जाते हैं, OLED panel है, यहाँ पर भी ब्राइटनेस काफी अच्छी देखने को मिल जाते हैं, बेजल्स काफी कम देखने को जाते हैं। I mean display के कलर्स वगैरह है यहाँ पर भी काफी अच्छे देखने को जाते हैं। तो दोनों स्मार्टफोन के लुक एंड डिजाइन की बात हुई डिस्प्ले की भाई काफी अच्छे देखने को जाते हैं। देखो डिजाइन मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आपकी कौन से स्मार्टफोन का डिजाइन अच्छा लगा आप चूज कर सकते हो। लेकिन अगर मैं डिस्प्ले की बात करूँ ना तो कोई ज्यादा बड़ा डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलता कलर्स वाइज में या स्मूथनेस में। दोनों स्मार्टफोन लगभग एक ही जैसा फील आपको करवाएंगे, लेकिन चूंकि हम यहाँ पर कंपेरिजन कर रहे हैं और हमें सिर्फ एक स्मार्टफोन यहाँ पर चूज करना है तो यहाँ पर डिस्प्ले के मामले में थोड़े ही कलर्स मैं कहना चाहूंगा Poco X6 Pro के आपको अच्छे देखने को जाएंगे। सेकंडली अगर मैं बात करूं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के कैमराज की तो Poco X6 Pro 5G smartphone में देखने को जाता है ट्रिपल रियर कैमरा के साथ, जहां पर प्राइमरी कैमरा हमें देखने को जाता है 64 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी है 8 मेगापिक्सल का एंड थर्ड है 2 मेगापिक्सल का। 4K video recording का ऑप्शन देखने को जाता है, 16 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को जाती है। दूसरी तरफ अगर मैं Realme 12 Pro Plus 5G smartphone की बात करूं तो यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है जो कि सोनी के लेंस के साथ आता है। सेकेंडरी हमें देखने को जाता है 8 मेगापिक्सल एंड फोर्थ है 64 मेगापिक्सल का। यहाँ पर 120x तक का जूम देखने को जाता है एंड 32 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को जाती है।
देखो यहाँ पर भी मैं बात करूँ दोनों स्मार्टफोन के कैमराज की तो काफी अच्छे हैं, लेकिन चूंकि हम यहाँ पर कंपैरिजन कर रहे हैं तो मैं आपको दोनों स्मार्टफोन के कुछ कैमरा सैंपल्स दिखा देता हूँ, जिससे आपको थोड़ी हेल्प हो जाएगी इन दोनों स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन चूज करने के लिए। और यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन के कैमरा सैंपल्स में आप देख सकते हो easily Realme 12 Pro Plus हमें काफी अच्छी कैमरा क्वालिटी प्रोवाइड करवाता है एज टू कंपेयर करें Poco X6 Pro 5G smartphone से। तो यहाँ पर लो लाइट डे लाइट दोनों ही कंडीशन में Realme 12 Pro Plus win हो जाता है और हमें काफी तगड़ी पिक्चर क्वालिटी प्रोवाइड करवाता है। लेकिन भाई यहाँ पर कैमरा के मामले में बेशक Realme जीत गया हो, लेकिन अगर मैं बात करूं परफॉर्मेंस की तो नो डाउट यार Poco यहाँ पर इसको काफी तगड़ी तरह हरा देता है, क्योंकि Poco हमें प्रोवाइड करवाता है MediaTek Dimensity 8300 ultra chipset, जो कि भाई परफॉर्मेंस में काफी तगड़ा और अंडर 25,000, 25 छोड़ो भाई 30,000 में भी ये काफी तगड़ी हमें परफॉर्मेंस प्रोवाइड करवाता है। यहाँ पर दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ Realme 12 Pro Plus 5G smartphone की, तो ये स्मार्टफोन हमें देखने को मिल जाता है Snapdragon के 7s Gen 2 chipset के साथ। हालांकि ये चिपसेट भी काफी अच्छा है, लेकिन चूंकि हम इसका कंपैरिजन कर MediaTek Dimensity 8300 ultra chipset से, तो भाई ये इजीली यहाँ पर हार जाता है और परफॉर्मेंस के मामले में अगेन जो है Poco X6 Pro 5G smartphone जीत जाता है। लास्ट एंड फाइनली अगर मैं बात करता हूँ बैटरी एंड चार्जिंग स्पीड की, तो Poco X6 Pro हमें देखने जाता है 5000 mAh की बैटरी के साथ, 67 वोट के फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ, एंड Realme 12 Pro Plus देखने जाता है 5000 mAh की बैटरी के साथ एंड 100 प्लस वोट के फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ। तो ये सब चीजें दोस्तों हमें देखने को मिल जाती है दोनों स्मार्टफोन के अंदर, जो कि हमने आपको बताई। I think आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और दोनों स्मार्टफोन में से अभी बात करते हैं हमें इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए। देखो यार, अगर आपकी नीड है gaming, I mean first priority है गेमिंग, आपको भाई 25,000 के अंदर बेहतरीन गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तो आप Poco X6 Pro की तरफ जा सकते हैं। लेकिन अदरवाइज चाहिए आपको एक प्रीमियम स्मार्टफोन, भाई हाथ में लो तो ऐसा लगे कि भाई क्या पता यार भाई 50-60 हज़ार का फ़ोन लिया है, एक अच्छा कैमरा स्मार्टफोन हो, गेमिंग भी अच्छी चलती हो, ऐसा नहीं आपको कंपैरिजन से कोई मतलब नहीं है, तो आप Poco X6 Pro की तरफ जा सकते हैं। तो I think आप सबको समझ में आ गया होगा कि आपको कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए इन दोनों स्मार्टफोन में से। और वीडियो पसंद आई तो अगेन कहूँगा वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट में। जय हिंद दोस्तों।